Doctor R K TV के यूट्यूब चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे पैरासीटामोल के बारे में। पैरासीटामोल क्या है, पैरासीटामोल के यूजेस क्या है, Side Effects क्या है, पैरासीटामोल दिन में कितना लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, और अगर आप ज़्यादा पैरासीटामोल यूज करते हैं तो उसके क्या-क्या आपके बॉडी पर इम्पैक्ट होंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे पैरासीटामोल होता क्या है। तो पैरासीटामोल आ, कई कंपनी से मार्केट में आपको अवेलेबल हो जाता है, जैसे पैनाडोल है, कालपोल है, एलिविडोन है, इस तरीके की टैबलेट्स के नाम से आपको मिल जाता है। और ये is an analgesic and antipyretics, यानी एनाल्जेसिक यानी कि दर्द निवारक, साथ ही साथ एंटीपायरेटिक यानी कि बुखार में रिलीफ देने वाली दवा। एंटीपायरेटिक मतलब होता है बुखार, एंटी मतलब कि उसके अगेंस्ट, तो बुखार को ठीक करने वाली दवा एंटीपायरेटिक कहलाती है। और दर्द निवारक दवाइयाँ जिसे हम एनाल्जेसिक के नाम से जानते हैं। सो फ्रेंड्स, ये एक एंटीपायरेटिक और एक एनाल्जेसिक दवा है जो आपके बुखार को, शरीर में दर्द होता है उसे ठीक करता है। साथ ही साथ दोस्तों अगर हम बात करें कि ये आ, कैसे मिलता है, तो देखिए paracetamol is available over the counter, यानी ओटीसी मेडिसिन है। ये आपको मेडिकल स्टोर पर विदाउट प्रिस्क्रिप्शन के मिल जाएगा। अगर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कि मेडिकल से लेने के लिए आपको प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत हो। सो यहाँ पर अगर हम बात करें, जैसे इसके कुछ बेनिफिट्स हैं, हेडेक जैसे सिर में दर्द हो रहा है उसमें रिलीफ करता है, टेंशन हेडेक है उसमें भी रिलीफ करता है, माइग्रेन में भी ये काफ़ी हद तक रिलीफ करता है, और फीवर यानी पायरेक्सिया, तो फीवर को पायरेक्सिया भी कहते हैं, और अगर किसी को बुखार है तब भी ये रिलीफ करता है। तो फ्रेंड्स ये ओटीसी दवा है जो बिना प्रिस्क्रिप्शन के आपको मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाती है। अब अगर बात करें इसके प्रॉपर यूजेस क्या हैं, what is use of paracetamol, यानी कि पैरासीटामोल के प्रॉपर यूज क्या है। देखिए बैकएक यानी कि अगर किसी को कमर दर्द थोड़ा बहुत होता है तब भी ये रिलीफ करता है, उससे भी आपको आराम मिल जाएगा। Rheumatic and muscles pain, mild arthritis and osteoarthritis में भी ये काफ़ी हद तक रिलीफ देता है। टूथेक में यानी कि अगर दांत में दर्द हो रहा है तब भी ये रिलीफ देता है। अगर पीरियड पेन हो रहा है, डिसमेनोरिया हो रहा है, ऐसी स्थिति में भी, यानी कि आपने देखा होगा जब भी माता बहनों को फीमेल्स में मेसोसाइकिल होता है उस टाइम पर जो दर्द होता है उसे डिसमेनोरिया कहते हैं, ऐसी स्थिति में भी ये काफ़ी हद तक रिलीफ करता है। कोल्ड एंड फ्लू में भी ये थोड़ा बहुत रिलीफ करता है क्योंकि सिर में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। सोर थ्रोट में भी ये रिलीफ करता है, साइनस पेन में भी रिलीफ करता है, पोस्ट ऑपरेटिव पेन में भी ये रिलीफ करता है। क्योंकि देखिए पैरासीटामोल कई कॉम्बिनेशंस के साथ में भी आता है, एंटी कोल्ड कॉम्बिनेशंस के साथ में आता है, जिसमें जुकाम खांसी वाली दवाइयाँ होती हैं। सो कॉमनली सिनारेस्ट या हैट्रिक थ्री के नाम से आपको मार्केट में अवेलेबल होता है, उसके अंदर भी पैरासीटामोल देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपने जीरोडोल एस पी टैबलेट लिया हो या सिग्नोफ्लेम टैबलेट लिया हो, तो इनमें भी पैरासीटामोल की मात्रा थोड़ी थोड़ी आती है। अब अगर Side Effects के बारे में बात करें तो क्या क्या Side Effects पैरासीटामोल के हो सकते हैं। फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट ज़रूर आपसे करेंगे, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा इस तरह के और वीडियोस देखने के लिए, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Side Effects की बात करें तो देखिए एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, बीच में भी सीवियर एंड इंक्लूड आपको एलर्जिक रिएक्शन सीवियर भी हो सकता है। साथ ही साथ स्किन रैशेस हो सकते हैं, ईचिंग हो सकता है, हाइप्स हो सकते हैं, स्वेलिंग ऑफ द थ्रोट हो सकता है यानी गले की सूजन हो सकती है, टंग और फेस पर स्वेलिंग हो सकता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो सकती है यानी सांस जल्दी जल्दी ले सकते हैं, आपको सांस लेने में तकलीफ भी हो सकती है, एंड वीजिंग हो सकता है। वीजिंग यानी कि जब हमारा फेफड़े के अंदर जो नलियाँ होती हैं वो सिकुड़ने लगती हैं या उनमें कोई रुकावट आने लगती है तो वीजिंग साउंड्स आता है, सीटी जैसी आवाज़ कई बार पेशेंट को देखने को मिलती है। तो यहाँ पर जो रिएक्शंस हैं और इसका जो मोस्ट कॉमन साइड इफ़ेक्ट है वो लिवर टॉक्सिन्स होता है, यानी कि लिवर को डैमेज करता है। तो ये जो दवा है लिवर को डैमेज करता है और without doctor consultation, without necessity इसको ज़रूर से, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि इसको आप यूज करें। मेरे हिसाब से अगर ज़रूरत नहीं है तो बिल्कुल भी यूज नहीं करें, क्योंकि अगर आप विदाउट कंसल्टेशन के ज़्यादा समय तक लेंगे तो ये लिवर पे थोड़ा इम्पैक्ट करता है। हाउ टू टेक यानी कि कैसे लेना चाहिए और कितनी लेनी चाहिए। तो देखिए paracetamol may be taken every six to four to six hours, leave at last at least four hours between doses, यानी कि हर एक Dose में चार घंटे का कम से कम अंतर होना चाहिए। तो आप इसे चार से छः घंटे के बीच में ले सकते हैं। जैसे अभी आपने आठ बजे लिया, बारह बजे ले सकते हैं या दो बजे ले सकते हैं। तो कम से कम आ, आ, हर एक Dose में आपको चार घंटे का टाइम देना है। Do not take more than four dose in twenty four hours. चौबीस घंटे में आपको चार Dose से ज़्यादा नहीं लेने हैं, इस बात को ध्यान रखें। Do not take for more than three days unless your doctor tells you to, यानी कि अगर आपके डॉक्टर ने नहीं बोला है तो आपको तीन दिन से ज़्यादा नहीं लेना है। जो देखिए मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि ये लिवर को डैमेज करने की क्षमता रखता है, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो तीन दिन से ज़्यादा बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के आपको टैबलेट ये नहीं लेना चाहिए। ये आपके लिवर को डैमेज कर सकता है, इवन आपकी अन्य प्रॉब्लम्स को भी ये शुरू कर सकता है। सो आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और doctor R K T V meditonic के चैनल को अन्य लोगों तक शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching, have a nice day, bye bye.